और एक ट्रिक को हुँ दिया जी MS Word देवेच इस इक्वलर से एन पाके रेंग लिखना तुसी और ब्रेक्टर वेलकम तु वाच 2020 यूट्यूब चैनल आज दिये इस वीडियो वेच आप MS Word दा प्रेक्टिकल करके देखांगे असल वेच इस वीडियो अपनी पहली वीडियो MS Word दा इस्तिमाल उससे दाई दूजा पागया उस वीडियो चापा डिसकस कीता सी कि MS Word हुंदा की या MS Word देवेच आपा की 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 कर सकते हैं और केड़े केड़े डॉक्यमेंट से बढ़ा सकते हैं सो उससे सारी डिसकस्यन नो आज आपा प्रेक्टिकल ही करके देखांगे जी सब्तों पहला MS Word नो उपन के में करना उपन करन दे लिए टास्क बार दे उपर स्टार्ट बटन है जी लेफ्ट साइड दे नीचे लेफ्ट कॉर्नर दे विच स्टार्ट बटन दे क्लिक करने आवे इदी विंडो खुलेगी जी दे विच सामने देखो लिक्खा ऑफिस ऑफिस दे नाल चार आपशन आन दे विच ब्लू कलर दी डब्ली वाली आइकन MS Word दियागी है देखो उपर माउस लिया हो दिना रोते हैं वर्ड लिख्या रहा है इते क्लिक कर दोगे MS Word खुल जेगा सेकर्ड ऑप्शन है जी नीचे सर्च वाला एक बटन बढ़ा है जीदे जी तुसी वर्ड टाइप कर दोगे और वर्ड दी ऑप्शन हाजेगी जा इते क्लिक कर दो या इते ओपन दे क्लिक कर दोगे ता MS Word उपन हो जेगा और थर्ड मेथड हैगा कि तुसी एदी एक शॉर्ड काट आइकन बढाके डेस्कटॉप ते रख सकते जीदे तो डबल क्लिक करके MS Word नो उपन कीता जा सकता सो मैं फिलाल आले नो पहले उपन कीता है नीचे नो मिनिमाइज कीता सो जदो आप उपन कर दें पहली विंडो जडिया आ वलिया न दिया एदे उपर सब तो उपर टाइटल बार जी देवेचे डॉक्यमेट नाम लिखे नदा फिलाला पहला फ्रेश शुरू कर रहा है इस करके देवेचे डॉक्यमेट वान आ रहा है असल वेचे जदो आप पहली वाल मेंस वर्ड कोल दें एवेद इंटरफेस भी शुरू करदा जी देवेचे उपर जड़े आ कुछ टेम्पलेट्स देती है और गिया एक ब्लैंक डॉक्यमेट देता होएगा कि अगर तुसी फ्रेश काम करना थे ब्लैंक अगर कोई देती है और रिसेंट यूजड और रिसेंट काम कीते जड़े कुई डॉक्यमेंट्स दे ओ नीचे शो करेगा उनना चो अगर तुसी कोई करना चाहं देजे ओ चूज कर सकते और अगर कोई टेम्पलेट्स दे यूज करनी है और फ्रेश अगर तुसी यूज करना ब्लैंक यूज कर सकते और अगर इनना टेम्पलेट्स दे विच्व ता नो कुई पसांद नहीं है के अगर राइट साइड ते है गावा मोर टेम्पलेट्स ओधी ऑप्शन अगर उते क्लिक करोगे ते होर काफी सार ये टेम्पलेट्स जड़े या खोल जानगी है उनना दे विच् अगरे क्लिक करोगे ते अधे रलेटेलीया टेम्पलेट्स ओप्ट जानगी है ते होनगी होना आप काड दे क्लिक किता है kaart फेलिक करने तो बाद cards देना रलेटेट टेम्पलेट्स खोल जानगी जहीं Best of luck और sympathy cardplay कर्भ और सो ऐसारे कार्ट्स जिद्द हैंनना दी टेंपलेट सा कुछ बिजनस कार्ड जा जिमें विजिंग कार्ड विगरा रा विजितिंग कार्ड वगरा हों धियाद विद्यदीनце कार्ड थैंपलेटे खोल लेए हैं और थ Given बहुत एडिटिंग अपने कंपनी दा या अपने जो भी तुसी नाम लिखना हो लेके वो दा प्रिंट कर लाए कि अपने कार्ड बिढ़ा सकते जे कि अपने विखना हो लेके नाम लिखना है जी आ आपा mostly use करना हुंदा तो तेन बटन इते है जी save दा बटना save means कोई काम कारे जो उन्हों नाला नाला तुसी save कर सकते जे undo बटना मतलब के कोई तो बाइब मिस्टेक कुछ गल्ती हो जान दिया तो तुसी उन्हों undo कर सकते जे या keyboard दी shortcut Ctrl Z दबा सकते जे या इतने क्लिक कर सकते जे और redo कोई काम तुसी repeat करना चाहूं दे जे इतने क्लिक कर सकते जे जहां Ctrl Y दबा सकते जे और होर तुसी इतने कुछ बटन रखने चाहूं दे जे ओ इतनो option आएगी जेड़ा भी तुसी इतने चो रखना चाहो वो इतने आजेगा जे ओ तुसी रख सकते जे और राइट साइड ते जड़े कुछ बटन्स है गे या सब तो जड़ा लास्क ते बटन आजी close बटन एदा सारे उनु पता ही हो गया के तो close हो जन्दा यानि के कोई प्रोग्राम ते आपका काम नहीं करना उन्हों आपका close करना बंद साइज चाजेगी और होन देखो होने maximize होने टे क्लिक करांगे फिर तो फुल स्क्रीन यानिके maximize हो जेगी MS वर्डी विंडो तो यह दो त्रीके नाल काम करना होने maximize बटन या होने restore बटन तो नाल दा बटन जी तीसरा minimize बटन मिनिमाइज दा मतल बुंदा के आज ड़ा डॉक्यमेंट अपना जीते आपका काम कर रहे हैं हमालो ओटनू अपा बांध नी करना बैट फिलाल विच्चो कोई हूर काम करना तो इन्नू बांध ना कर देऊ इन्नू आप मिनिमाइज कर सकते मिनिमाइज कर ले अपा इन्न एते क्लिक करांगे एफ बांध नी होया नीचे चला गया देखो टास्क बार ते मिनिमाइज हो गया और फिर तो अपा इन्नू इते क्लिक करांगे तो फिर तो उपन हो जेगा सो मिनिमाइज दा मतलब उन्दा कि बांधना करके नू टास्क बार दे उपर आपा मिनिमाइज कर सकते हैं और उपर कुछ टैब्स बने हैं होम, इंसर्ट, डिजाइन और जेड़े भी टैब्स खोलांगे और अपने को एक बटन आगया जी आवला बटन है यह दी हल्प देना आपा अगर आज जड़े रिबन बगारा और यह टैब्स हैं इनना उन्हों मालो अपन जादी जगा चाहिए और यह टे क्लिक करांगे देखो अपनेटिकली हाइड ते अगर अप्शन करदांगे ते अपनेटिकली सारा कुछ हाइड हो जगा आपा जादी जगाज काम कर सकते हैं और देखो यह शो करें अगर शो ते क्लिक कर देने हैं ते फिर हो टैब्स जेड़े उपर शो करेगा बट रिबन शो नहीं करेगा और फिर थार्ड ऑप्शन हागी शो टैब्स अन्कमार्ड उते क्लिक कर दांगे फिर सारा कुछ शो करेगा तो अगर जादी स्पेस अपनुचाही दिया मालो कुछ पड रहें आपा और आप इनना ते काम नहीं करना तो इनना नूँ अपा हाइड भी कर सकते हैं तो आ बटर ज दोकिमेट्स नूँ ग्लाउड देवेचे सेव कर सकते हैं वन ड्राइव एक माइक्रोसॉफ्ट वालो ओप्शन हाँ ओधे वेचाही आपा सेव कर सकते हैं और आपा ओनलाइन किट्यों वी बात चाहीं अक्सेस कर सकते हैं तो टैब्स दे नीचे जड़े हाँ रिबन उंद आजएंड कियां और एतना ले आउट देगां जड़े हाँ वक्रिया ओप्शन सा रेफरेंस दियां वक्रियां वां रिव्यू व्यू हल्प दियां वक्रियां ओप्शन से ओन कियां सो सब तो बेसिक जड़ा हूम टैब दे अपा चीज़ां यूज करते हैं ओधे वास्ते आ वाले फॉर्मेट वाले फॉर्ट वाले जड़ी ज़ा क्लिपबोर्ड या परेग्राफ वाले चीज़ा नो यूज करके देख देयां सो सब तो पहला हमां क्लिपबोर्ड वाड़ा सैक्शन यूज करके देख देयां और एक ट्रिक को वँदियां जी MS Word देवेचर इसेक् आवला कीवर्ड यूज कारके तुसी एंटर दबाऊगे तो देखो एक रेंडम टेक्स्ट तो अनू मिल जेगा ओधे तुसी कोई प्रेक्टेस कार सकते जे फॉर्मेटिंग दी और रेंडम जेड़ा तो अनू टेक्स्ट उपलब्द हो जेगा वैसी कुछ है एमस वर्ड वल तो Ctrl X दभाधांगे इत्तों काटो गया और एक क्लिप बोड एक विंडो दी फैसलिटी एक्चली बहुत सारे लोग समझ देए MS Word या MS Excel या Microsoft Office दी फिसिलिटी या Actually MS Windows दी फिसिलिटी या जिड़ी क्लिप बोर्ड है इस करके Office तो बार भी चल दावा और एक क्लिप बोर्ड देवेचे अपने हैगा वा इन्हों Ctrl V या इतों पेस्ट करांगे आदेखो पेस्ट करांगे ते नीचे जित्थे भी करसर होएगा उत्थे आजेगा पेस्ट करांगे देखो उपरों काट होके नीचे आगया या Ctrl V दबा सकते हैं या इतों पेस्ट ते कर सकते Ctrl X मीन्स काट, Ctrl V मीन्स पेस्ट और मानलो के अगर आपा इन्हों इतों काट नहीं करना बाट एदी एक कॉपी जड़िया होर बना के किसे होर जगते पेस्ट करने हैं फेर या वाला कॉपी वाला चीज जड़िया अपने यूज चाहेगी कॉपी कर लिया होना कॉपी ओ चुका होगा इत्थे विया काटनी हो या और मानलो जित्थे आपा मानलो चाहने आपा के इत्थे वियो तिन्हों लाइना कॉपी हो जाना देखो इत्थे वियो आगिया और नीचे विया देखो इत्थे विया और इत्थे विया ठीका जी कट करके पेस्ट करना, कॉपी करके पेस्ट करना Ctrl X, Cut, Ctrl C, Copy, Ctrl V, Paste ठीक है जी? और अग्गे हाँ, Format Painter एदा की मतलबुन दा मानलो के आज डी चीज आ एदे ते आपा कुछी फॉर्मेटिंग कीती है के अदे आपा खरादा कलर, चेंज कीता हो किसी होर चै और इनना था साइज भी जड़ा अपा वदाया थोड़ा जा ठीक है जी? और इनना था अपा बॉल्ड भी कीता होया इनना था फॉर्मेटिंग होई है और इनना था मानलो अपा जस्टिफाई भी कीता है उस सारा अपा केमे करने उस बाच दिखांगे फिलाल में था उननों फॉर्मेट पेंटर दे बारेच दास दे है और इनना था जड़ी फॉर्मेटिंग होई होई है तो अपा चौने के के होर स्पेसिफिक लाइन थे भी इही सारी फॉर्मेटिंग करनी है तो की करांगे आपका कोई फोर्मेटिंग जिन्हों आपका कॉपी करना ओ चूज कर लांगे उस तो बाद वन्हों सेलेक्ट करना तो बाद फोर्मेट पेंटर टे क्लिक कर दाए और जड़ी एंधी टेक्स नहीं कॉपी हो या बट जो जो यह दे ते आपका डिजाइन भी सारा कुछ एस लाइन ते भी हो गया सो फॉर्मेटिंग नूँ कॉपी करके पेस्ट कर दावा मालों के इते तुसी कोई वर्ड दर तानु डिजाइन वदिया लगदावा दुज्जे ते भी ओही लोड़ा फिर होता हुनु पहला पता करना पाएगा केड़े फॉंटा केड़ किना साइज है वो सारा कुछ वखरा वखरा करना पाएगा अगर तुसी यहनु स्लेक्ट करके फॉर्मेट पेंटर दे क्लिक करके फिर तो फॉर्मेटिंग पेस्ट कर दोगे यह बहुत ही इजी होजेगा सो यह बहुत ही कामदी ऑप्शन है किया उस तो बात जी ए सारा मेर ख्याल के क्लिप बोड़ दा तो नों पतर चल गाएगा काट कॉपी पेस्ट फॉर्मेट पेंटर सो नेक्स्ट सेक्शन जेडा वीडियो दे नेक्स्ट पार दे विच करांगे जिदे विच आप दिखांगे के फॉंट्स वगारा दे स्टाइल के में चेंज करना कलर वगार वीडियो से वास्ते तुसी मेरे चैनल सब्सक्राइब कर लो कीप लर्निंग कीप स्पोर्टिंग थैंक यू वेरी मच